तो अभी देखो आप लोगों ने फर्स्ट मॉड्यूल भी कंप्लीट कर लिया, सेकंड भी हो गया, थर्ड भी हो गया। आज हम लोग वापस नहीं जाने वाले। मैंने सोचा था कि आज जो आज संडे है, I think आज संडे ही है, आज हम लोग क्विज़ कर लेंगे, बट फ़ायदा नहीं है क्विज़ करने का, क्योंकि आप लोगों ने कुछ रिस्पांस तो देना नहीं है, ओवरऑल रिस्पांस, ठीक है। पूरा वीक मैंने आप लोगों को दिया था जिसमें हम लोगों ने तीन मॉड्यूल करने हैं, तो आप लोगों ने फर्स्ट मॉड्यूल की एक भी असाइनमेंट कंप्लीट नहीं की, सबमिट नहीं की, तो अगले दो मॉड्यूल तो माशाल्लाह आप लोगों ने कर ही लिए होंगे। 4th Module हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं, ठीक है, जो कि Off-Page SEO optimization का। ये खाली Off-Page SEO नहीं है, इसमें Off-Page SEO भी हम लोग करेंगे, ठीक है, और उसकी ऑप्टिमाइजेशन भी करेंगे, ठीक है। ये दोनों अलग अलग टॉपिक हैं, Off-Page SEO और Off-Page SEO की ऑप्टिमाइजेशन। दो तरह के काम होते हैं इसमें। एक आपके पास क्लाइंट आ सकता है, वो आपको कह सकता है कि मुझे Off-Page SEO करके दो, जिसमें आप उसकी ज़ीरो से लेकर उसकी SEO करोगे, बिल्कुल न्यू SEO करोगे उसके लिए Off-Page SEO। एक आपको कह सकता है कि मैं Off-Page SEO already कर रहा हूँ, बट मुझे करनी नहीं आ रही है, कहीं प्रॉब्लम हो रही है या रिस्पॉन्स नहीं आ रहा, तो आप फिर उसको ऑप्टिमाइज़ करोगे, ठीक है, वो फिर Off-Page SEO के ऑप्टिमाइजेशन में आ जाएगा। On-page SEO और ऑप्टिमाइजेशन ये भी इसी तरह से है, Off-Page SEO और ऑप्टिमाइजेशन ये भी इस तरह से है, दोनों तरीक़ों से काम करना है। तो आप लोगों को दोनों तरीक़ों से रेडी रहना है, ठीक है। अगर न्यू SEO करनी पड़ जाए या फिर आप लोगों को ऑप्टिमाइज़ करना पड़ जाए, कुछ भी, आप लोग रेडी होने चाहिए इन दोनों कामों के लिए, <clears throat> ठीक है। अभी Off-Page SEO जो है ना, ये थोड़ा सा टेक्निकल सा टॉपिक है। इसमें आप देखो कि हमारे पास जो ये टॉपिक्स है ना, Google base optimization, Google my business, reputation building, bookmarking, SEO content writing, quality link building, ठीक है, और article submission, press release creation, blog commenting and forum posting. ये वो वर्ड्स हैं जो कि I don't think so कि अभी तक आप लोगों ने कभी भी सुने होंगे या आपने कहीं देखा होगा, पढ़ा होगा। बहुत सारे ऐसे हैं जो ज़्यादा फेमस हैं, लाइक जिनमें क्वालिटी लिंक बिल्डिंग है, ये थोड़ा सा फेमस है, इसका काफ़ी लोगों को पता होगा, ठीक है, और ब्लॉग कमेंटिंग का पता होगा, फोरम पोस्टिंग का पता होगा, सोश SEO कंटेंट राइटिंग का भी पता होगा, पर कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जिनका नहीं पता, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। आज सिर्फ मैं आप लोगों को ओवरव्यू दे रहा हूँ इसका। मेरे पास कुछ इसकी असाइनमेंट्स टाइप क्रिएटेड है, मैं आपको वो दिखाता हूँ। अब यहाँ पे आप देखो लिखा हुआ है onpage versus off page SEO optimization, ठीक है। अब इसमें क्या लिखा है, On-page SEO में हम लोगों ने क्या स्टडी किया था, मेजरली जो हमने स्टडी किया था On-page SEO में वो ये था कि पेज के टाइटल सही कर लो, अच्छे कर लो, ऑप्टिमाइज़ कर लो, हेडिंग्स को सही तरह से बना लो, इमेजेस को ऑप्टिमाइज़ कर लो, मेटा डिस्क्रिप्शन और टैग्स बना लो, यूआरएल को देख लो, परमालिंक्स जिसमें हमने बात की थी परमालिंक्स के बारे में, फास्ट लोडिंग पेजेस के बारे में हमने बात की थी जब हमने योस्ट को यूज़ किया था पेजेस को फास्ट करने के लिए, कैश वगैरह रिमूव किया था हमने, ये वो।
High quality and regular updated content की हमने बात की थी और इंटरनल लिंकिंग, ये सब चीज़ें थी On-page SEO में जो हमने स्टडी की प्रीवियस टॉपिक्स में, ठीक है। अब हम बात करें Off-Page SEO की। अब देखो Off-Page SEO में क्या आता है। On-page SEO में आपने कर लिया, कंटेंट की मार्केटिंग कर ली, कीवर्ड ऑप्टिमाइजेशन कर लिया, ठीक है। ये कहाँ पे जा रहा है, कीवर्ड ऑप्टिमाइजेशन हो गई, इमेजेस हो गई, हमारी इमेज को हमने ऑप्टिमाइज़ कर लिया, पेज की स्पीड को ऑप्टिमाइज़ कर लिया, ठीक है। ये सारी चीज़ें हम लोगों ने स्टडी कर ली On-page SEO में। अब हम बात करें Off-Page SEO की, जो कि इससे बिल्कुल भी डिफिकल्ट है। ऑन पेज और ऑफ पेज की एग्जांपल आप इस तरह से ले सकते हो कि ऑन पेज में आप घर को अंदर से पेंट कर रहे हो और ऑफ पेज में आप घर को बाहर से पेंट कर रहे हो। अब दोनों तरफ से अगर आप घर को पेंट करोगे तो आपको घर अच्छा लगेगा। अगर घर बाहर से अच्छा नहीं लगता क्योंकि आपके घर में नहीं आएगा, बाहर से उसका पेंट नहीं है, बाहर से इतना खूबसूरत नहीं लग रहा, वो अच्छा नहीं लग रहा, तो अंदर नहीं आएगा वो। अंदर से चाहे आप जितना मर्जी उसको सोने का बना लो, बहुत खूबसूरत आपने अंदर से पेंट कर लिया, आपने डेकोरेशन कर ली, ये वो, बट बाहर से जब खूबसूरत ही नहीं होगा, उसकी एंट्री अच्छी नहीं होगी आपके घर की, तो एंटर कौन होगा आपके घर में? कोई भी नहीं होगा, ठीक है। तो यही काम है इसका ऑन पेज और ऑफ पेज में। ऑफ पेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑन पेज भी इंपॉर्टेंट है। अगर आपको अगर बाहर से खूबसूरत लग रहा है, कोई अंदर आ भी गया, गलती से भी आ गया, पर अगर अंदर से खूबसूरत नहीं होगा तो फिर उसने अंदर जाके क्या करना है, वो वापस निकलता बनेगा। दोनों चीज़ें मैटर करती हैं, ठीक है। अब ऑफ पेज में हम लोगों ने क्या स्टडी करना है, लिंक बिल्डिंग, गेस्ट ब्लॉगिंग और सोशल मीडिया। ये तीन मेन मेजर टाइप्स हैं SEO में, Off-Page SEO की, ठीक है। बाकी जो मैंने आप लोगों को दिखाई है वो इसकी माइक्रो टॉपिक्स आप बोलो उनको, बट जो मेन टॉपिक्स हैं वो ये तीन टॉपिक्स हैं। इनके अलावा और भी दो तीन मेन हैं जो भी मैं आपको बताता हूँ। और एक टॉपिक ऐसा है जिसका 2020 में आके बहुत ज़्यादा ट्रेंड हो चुका है और उसके अभी तक कोर्सेज भी इतने ज़्यादा नहीं लॉन्च हुए, कोई भी कोर्स नहीं करा रहा उसका अभी तक। करवा रहे होंगे, बहुत सारे लोग करवा रहे होंगे, बट मैंने अभी तक नहीं देखा अपने एक्सपीरियंस में 2020 में। और वो चीज़ अभी तक मैंने भी ऐड नहीं की अपने कोर्स के आउटलाइन में, बट वो करवाऊँगा इंशाल्लाह। वो है जो आज के दौर में मार्केटिंग चल रही है ना, चल तो digital marketing रही है हर तरफ, बट वो जो चीज़ है वो है इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग। आप लोग बहुत सुन रहे होगे इन्फ्लुएंसर के बारे में, बहुत पुराना टॉपिक है, पाँच साल, दस साल, बीस साल पुराना जितना भी होगा, बट 2020 में इसका ट्रेंड बहुत ज़्यादा हो चुका है। बहुत लोग इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग कर रहे हैं। इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग क्या होता है जी, बैकलिंक्स भी सीखेंगे। बैकलिंक तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बैकलिंक्स के लिए मैं आपको ऐसे सोर्स प्रोवाइड करूँगा कि जिनसे आप इतने क्वालिटी के बैकलिंक्स बना सकोगे कि वो एक बैकलिंक भी आपको जो होगा ना थाउजेंड बैकलिंक्स के बराबर होगा। इतने क्वालिटी के आप लोग बैकलिंक्स बनाओगे इंशाल्लाह।
जी कंटेंट मार्केटिंग हमने कर ली है। अभी आप देखो कि आपने कहाँ पे की है कंटेंट मार्केटिंग, ज़रा गौर से सुनना, ठीक है, सुनना, बल्कि आप खुद ही देखना कि हमने कंटेंट मार्केटिंग पीछे की है, कहाँ पे की है। कंटेंट मार्केटिंग हमने इंटरनली कर ली थी, एक्सटर्नली अब हम करेंगे, ठीक है। अभी लिंक बिल्डिंग इंपॉर्टेंट टॉपिक है, गेस्ट ब्लॉगिंग और social media. Social media marketing नहीं आएगी इसमें, सोशल मीडिया के थ्रू हम लोग SEO करेंगे और वो एक थोड़ा सा हट के टॉपिक है, आप लोग जब स्टडी करोगे तो आप लोगों को अच्छे से समझ आएगा। और जो इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग है उसके बारे में थोड़ा सा आप लोग सर्च करना कि वो एक्चुअल में होता क्या है, उसका भी हम लोग स्टडी करेंगे, कोर्स कंप्लीट करेंगे, इसी में आता है वो। digital marketing से पहले हम लोग उसको कंप्लीट कर लेंगे ऑफ पेज SEO के बाद, ठीक है। अभी इसके बाद वाली हमारे पास जो चीज़ है वो है कि ऑफ पेज SEO और ऑन पेज SEO, छोटा सा डिफरेंस है, कुछ भी नहीं है। यहाँ पे लिखा हुआ is an effort such as through social media marketing और इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग। SEO और मार्केटिंग में बहुत फ़र्क है। 2020 में अब SEO आके डेड हो चुकी है, इसका इतना ज़्यादा दौर नहीं रहा SEO का, ठीक है। अब जो SEO है वो भी मार्केटिंग के थ्रू हो रही है। अभी मैंने आपको बताया कि सोशल मीडिया मार्केटिंग और इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग ये हैं दो मार्केटिंग की टाइप्स, बट SEO में इसको हम किसी और तरह से यूज़ करेंगे, बट करेंगे ज़रूर इसको यूज़, क्योंकि इसके बगैर अब गुजारा नहीं है SEO में। ऑर्गेनिकली ऑफिशियली SEO जो है वो बहुत ही ज़्यादा ख़त्म होने के चांसेस है, ख़त्म होने को है, ठीक है। SEO जो है मार्केटिंग का दौर है, मार्केटिंग का ट्रेंड है। अभी जो हमारा इसके बाद नेक्स्ट मॉड्यूल स्टार्ट होगा, जो हमारे पास नेक्स्ट हाफ है कोर्स का digital marketing का, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। हालांकि वो इतना मुश्किल नहीं है, बहुत ईजी है, बट ट्रेंड आगे उसका आने वाला है, जिसमें इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग और सोशल मीडिया मार्केटिंग दोनों टॉप पे हैं, ठीक है। बस यही दो मेन मेजर टाइप्स हैं इसकी, और that's all about what is off page SEO, ठीक है। अब हम लोग ऑफ पेज SEO को स्टडी करेंगे कल से, और भी कुछ इसके बारे में चीज़ है जो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। ये ऑन पेज SEO के बारे में लिखा हुआ है। ऑन पेज SEO के दो मेन जो टॉपिक्स हैं वो ये हैं कि सच एज कीवर्ड ऑप्टिमाइजेशन और इंटरनल लिंकिंग। ऑफ पेज की मेन टॉपिक्स जो हैं वो हमारे पास इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग और सोशल मीडिया मार्केटिंग है, ठीक है, यहाँ पे। और ऑन पेज SEO के हमारे पास कीवर्ड ऑप्टिमाइजेशन और इंटरनल लिंकिंग है। ये दोनों आप जो भी हमारे पास SEO टाइप्स हैं ऑन पेज और ऑफ पेज, उन दोनों के मेन पॉइंट्स हैं। अगर इन चार पॉइंट्स को आप लोग अच्छे से कवर अप कर लेते हो तो आपके ऑन पेज और ऑफ पेज बहुत स्ट्रांग होने वाली है, बिकॉज यही मेन चीज़ें हैं, यही मेन चीज़ें हैं। अब इनकी एक एक चीज़ की एग्जांपल मैं आपको ऑन पेज की तो दे चुका हूँ, और अब आप लोगों ने उसको अच्छे से एक बार फिर से कवर अप कर लेना। मैंने तो टाइम दिया था बट आप लोगों ने पता नहीं किया कि नहीं किया, आप लोगों को बेहतर पता है। तो अब ऑफ पेज पे काइंडली थोड़ा सा आप लोग फोकस करना और तवज्जो देना, ठीक है। ऑन पेज बहुत मैटर करती है ऑफ पेज करने के लिए।
उसके बाद अभी हमारे पास कुछ और चीज़ें हैं, वो ये हैं कि ये कुछ इमेजेस हैं मेरे पास, मेरी तो नहीं है, गूगल से मैंने कॉपी की हैं। ये आप लोगों को मैं सेंड कर दूंगा, आप लोग इसको देखिएगा ज़रूर कि इसमें है क्या। और इसका हम लोग क्विज़ भी ले सकते हैं और इनका इसी का क्विज़ भी होगा, आज नहीं कल नहीं परसों नहीं, जब भी टाइम मिला जब भी मौका मिला इसका क्विज़ लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे एक जस्ट बायोग्राफी दी है on page versus off page की, ओवरव्यू मैंने आपको दे दिया है कि ऑन पेज क्या होता है और ऑफ पेज क्या होता है, और बाकी जो डीप स्टडी है वो आप लोगों ने खुद करनी है, रिसर्च करनी है अच्छे से। पढ़ाना तो मैंने ही है, मैं ये आप लोगों को अच्छे से समझाऊंगा बताऊंगा, बट आप लोग भी इसको सर्च करो। और इस बार जो Off-Page SEO का Module है ना, मैंने आप लोगों को कम पढ़ाना है, रिसर्च आप लोगों से ज़्यादा करवानी है, क्योंकि आप लोग रिसर्च करते नहीं हो, ठीक है, असाइनमेंट्स बनाते नहीं हो, आप लोग बहुत ढीले हो। इस बार आप लोग को काम करना पड़ेगा और आप लोग आगे निकल पाओगे, काम तो करना पड़ेगा इस बार। इसमें मैं कम पढ़ाऊँगा, गूगल आप लोगों को पढ़ाएगा, आप लोग रिसर्च करोगे वहीं से वहीं से काम करके आओगे। मैं जस्ट आप लोगों को ओवरव्यू दिया करूँगा टॉपिक का। अभी हमारे पास ऑफ पेज के फैक्टर्स हैं कुछ, ठीक है, जिसमें कंटेंट आ गया, blog, video, social networking, book marking, articles वगैरह। और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये नज़र आ रही है सबको, काफ़ी छोटी इमेज है बट जूम करके देखो शायद अगर आप लोगों को नज़र आ रही हो तो। इसमें जो ये वाली चीज़ है ना, साइलो पेजेस, ये वाला टॉपिक और ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको हम लोग साइलो स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। साइलो स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पर आप लोग अभी से रिसर्च करना शुरू कर दो, क्योंकि ये ना एक ऐसी चीज़ है जो कि समझ देर से आती है। मुझे भी काफ़ी देर से समझ आई थी, बिकॉज़ इसमें ना जो चीज़ें हैं ना बहुत उल्टी पुल्टी सी हैं। आप लोगों को मैं सीधी तरह बताऊँ कि ये इजी नहीं है साइलो स्ट्रक्चर बनाना अपनी वेबसाइट का। एक होता है साइट का स्ट्रक्चर, साइट स्ट्रक्चर जो हमने ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन में स्टडी किया था, On-page SEO में, और एक होता है साइलो स्ट्रक्चर। साइलो स्ट्रक्चर आप बनाते हो कैटेगरीज और पेजेस के साथ, जिस तरह ये हमारे पास शो हो रहा है कि हमारे पास सबसे पहले होम पेज है, ठीक है, जो हमारे पास मेन पेज होता है वेबसाइट को। उसके बाद हम लोगों ने साइलो पेजेस बनाए और फिर उसके बाद कैटेगरीज को ऐड किया, फिर उसके बाद सपोर्टिंग कैटेगरीज को ऐड किया। यही साइट का स्ट्रक्चर होता है जो साइलो स्ट्रक्चर में हम लोग स्टडी करते हैं। ये हम लोगों ने ऑन पेज में स्टडी नहीं किया था, बट ऑफ पेज में हम लोग उसको ज़रूर स्टडी करेंगे। बता रहा हूँ मैं आप, मैं भी आपको बता रहा हूँ, डोंट वरी, बताऊँगा। अगर किसी चीज़ की प्रॉब्लम हो, कोई चीज़ समझ ना आए तो पूछ लेना, ठीक है। और मैं सबसे ज़्यादा इसीलिए बोल रहा हूँ कि मैं कम बताऊँगा, बिकॉज़ मैं बोलने वाला नहीं हूँ, क्योंकि अब रोज़ों का टाइम और पहले क्लास का टाइम था रात को ग्यारह बजे, तो उस टाइम पे चलो हम लोग बोल भी लेते थे, पानी शानी पास पड़ा होता था। अभी टाइम वाला चेंज हो चुका है तो बोलना थोड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि इसके बाद और भी बहुत सारी स्टार्ट है और स्टार्ट में पूरा स्टैमिना ख़त्म हो जाएगा, फिर सारा दिन बैठा रहूँगा, ठीक है। साइलो स्ट्रक्चर यही होता है कि आपने अपनी वेबसाइट का स्ट्रक्चर बनाना होता है ना, जो बड़ी बड़ी वेबसाइट्स हैं वो ब्यूटीफुली साइलो स्ट्रक्चर्ड होती हैं, उनका जो स्ट्रक्चर होता है साइलो का बहुत अच्छा होता है। साइलो का मतलब बस यही है कि आपने अपने जो कंटेंट, आपको जो कंटेंट है ना आपकी वेबसाइट का, आपको उसको एक अच्छे से तरीके से ना सेट करके रखना है। जैसे हम अपने रूम में सेटिंग करते हैं, बेड एक साइड पे कर लिए, सोफे एक साइड पे कर लिए, कारपेट टेबल एक साइड, अच्छा से हमें जब तक अच्छा नहीं लगता ना हमारे दिल को, यार ये चीज़ इधर नहीं, ये चीज़ इधर होनी चाहिए, ये चीज़ इधर नहीं, ये चीज़ इधर होनी चाहिए, ये चीज़ इधर नहीं, ये चीज़ इधर होनी चाहिए। इसी तरह से सारा स्ट्रक्चर बनता है वेबसाइट का कि ये वाली कैटेगरी इधर आनी चाहिए, ये पेज इधर आना चाहिए, ये पेज इस पेज के अंडर आना चाहिए, ये कैटेगरी पेरेंट कैटेगरी है। ये सारी चीज़ें जब आप मिलाओगे, सपोर्टिंग पेजेस कौन से हैं हमारे पास, ठीक है, स्टैटिक पेजेस कौन से हैं हमारे पास, लैंडिंग पेजेस कौन से हैं हमारे पास, तब एक अच्छा सालो स्ट्रक्चर आपका बनेगा। बना दिएगा सालो पेज। ये तो पूरे टॉपिक्स है ना, मैं आपको ओवरव्यू दे रहा हूँ, हम लोग सबको स्टडी तो करना है, एक एक चीज़ को स्टडी करेंगे, डोंट वरी। अब देखो गूगल को क्या इंपॉर्टेंट है, ठीक है, link building, time on site, on page optimization, social sharing, freshness और कंटेंट। अब ये पांच चीज़ें हैं जो कि एक ब्लॉग को चलाने में या वेबसाइट को रन करने में कुछ भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, और एक चीज़ दूसरे से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लिंक बिल्डिंग भी इंपॉर्टेंट है, टाइम ऑन साइट जिसको हम बाउंस रेट बोलते हैं कि अगर आपकी वेबसाइट पे कंटेंट अच्छा होगा, अच्छे से बनी होगी, स्ट्रक्चर अच्छा होगा तो एक व्यूअर आएगा, यूज़र आएगा, वेबसाइट पे ज़्यादा टाइम देगा, टाइम नहीं देगा तो चला जाएगा, तुम्हारा बाउंस रेट ज़्यादा हो जाएगा, इस तरह की चीज़ें, ठीक है। ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। सोशल शेयरिंग, अब सोशल शेयरिंग का कलर देखो कौन सा है इसमें, और आई थिंक ये वाला कलर है सोशल शेयरिंग का, ये वाला। अभी देखो सोशल शेयरिंग का कलर किस तरह से अपग्रेड हो रहा है, फिर डाउनग्रेड हो रहा है, फिर अपग्रेड हो रहा है, अब ये अपग्रेड में ही जा रहा है सोशल शेयरिंग। सोशल शेयरिंग भी मैटर करती है आर्टिकल के लिए, ब्लॉग के लिए, वेबसाइट के लिए, वो गूगल के लिए मैटर करती है। और उसके बाद फिर हमारे पास फ्रेशनेस ऑफ कंटेंट, अब आके गूगल को इम्पोर्टेंट लगना शुरू हुआ है। नहीं सर जी, मैं ऑन पेज की बात कर रहा हूँ, इसकी ये वाला कलर जो मैंने इसके साथ किया ऑन पेज होती है। उसके बाद सोशल शेयरिंग तो अभी है ना, ओ सॉरी, सीरियसली सही कह रहे हो आप लोग, सोशल शेयरिंग ग्रीन है, अच्छा हाँ यही है। फिर भी अब देखो ट्वेंटी और ट्वेंटी डबल ओ सेवन से लेकर अब तक ही अपग्रेड ही जा रहा है, डाउनग्रेड नहीं हुआ। कर्सर मेरा उस साइड पे चल गया, बाद में इसी की कर रहा तो देखो अपग्रेड हो रहा है, डाउनग्रेड हो रहा है, अपग्रेड हो रहा है, डाउनग्रेड हो रहा है, अपग्रेड ही हो रहा है अभी तक। ये सोशल शेयरिंग भी मैटर करती है। और उसके बाद फ्रेशनेस ऑफ कंटेंट आ चुका, फ्रेशनेस ऑफ कंटेंट जो कि अब आके गूगल को लगना शुरू हुआ है कि हमारा जो कंटेंट है वो टाइम बाय टाइम फ्रेश करते रहो, उसको थोड़ा बहुत एडिट करते रहो। और जैसे एक यूट्यूब का एक स्ट्रक्चर होता है, यूट्यूब का एक बहुत ही मज़े का फैक्टर है जो कि इस टाइम पे टॉप जो यूट्यूबर्स हैं वो पिक करके उस पर काम करते हैं, वो ये कि ना जो गूगल का न्यू स्टूडियो लॉन्च हुआ है अभी रिसेंटली, एक एक डेढ़ साल हुआ है, उस स्टूडियो में गूगल ने बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें दी हैं। उस स्टूडियो को जिसको यूज़ करना आता है उसकी SEO भी यूट्यूब की अच्छी है। वो ये कि अब यूट्यूब कहते हैं आप लोग क्या करो, आप लोग उस स्टूडियो में जाओ, वहाँ पे बहुत एडवांस टूल्स हैं और उन टूल्स में आपको पता लगेगा कि आपकी एक एक चीज़ के किस वीडियो पे कितना व्यू आ रहा है, कितना कंटेंट है, कितना कंटेंट अच्छा है, कितना बाउंस रेट है, कितना सीपीसी है, कितना इंप्रेशन है, ठीक है। और उसके बाद ये सारी चीज़ें एक एक वीडियो की सेपरेट ही पता लगती हैं। तो जिसको अगर इन सब चीज़ों के बारे में सब कुछ पता है ना, तो वो अपने चैनल को अच्छे से ग्रो कर सकता है, ठीक है। तो अब वो ये ऐसे है कि अब देखो, अगर मेरा चैनल है ना, मैंने चैनल की अगर मैंने एक साल पहले एक वीडियो डाल दी थी या पाँच महीने पहले या दो महीने पहले, एक महीना पहले वीडियो डाली है मैंने, एक महीने में तीस वीडियोस डाली हैं। तो अगर मैं समझदार हूँ ना, मैं अगर समझदार हूँ, एक बात कर रहा हूँ, यूट्यूबर हूँ, समझदार हूँ, तो मैं तीस दिनों के बाद, हर तीस दिनों के बाद एक टाइम सेट करूँगा, उस टाइम पे मैं वापस जाया करूँगा पुरानी वीडियोस में और उसका वहाँ से देखूँगा कि मेरी कौन सी वीडियो टॉप पे है। उस वीडियो को देख उठाऊँगा, जो वीडियो मेरी रैंक हो रही है, जो वीडियो मेरी डेली के व्यूज़ ला रही है मेरे चैनल पे, उसको उठाऊँगा, उसको मैं एडिट करूँगा, उसके सारे लिंक्स चेंज कर दूँगा, ठीक है। अगर उसका थंबनेल अच्छा नहीं लग रहा, थंबनेल मैं चेंज कर दूँगा। उसमें मैं अपनी कम से कम कम से कम बीस, पच्चीस, तीस, मैं अगर होऊंगा तो मैं तीस पैंतीस वीडियोस के लिंक्स डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जो कि अभी मैंने डाले हैं अपनी पुरानी अच्छी वीडियोस में जो टॉप पे जा रही हैं, डाल दूंगा। अगर एक वीडियो रैंक हो रही है हमारे चैनल की अच्छे से, तो यार दूसरी वीडियोस पे क्यों ना व्यूज़ आए, वहाँ से आने चाहिए। और अगर आप ये आप मेरा चैनल देखो तो अगर आप मेरे चैनल की एक वीडियो ओपन करोगे तो नीचे सजेशन में नाइन्टी परसेंट वीडियोस मेरी होती हैं, नाइन्टी नहीं तो एटी परसेंट वीडियोस मेरी होती हैं। क्यों? टैग्स जो हैं वो डिस्क्रिप्शन में भी हैं और उसमें भी हैं, टैग्स में भी हैं और डिस्क्रिप्शन में भी हैं, इस इस वजह से सजेशन में आती हैं, ठीक है। अच्छा, ये तो सोशल शेयरिंग हो गया, उसके बाद फ्रेशनेस ऑफ कंटेंट भी हो गया। अब इसके बाद हमारे पास चीज़ आती है, इसको बाद में देखते हैं, ये भी हो गया, ये चीज़ हो गई, ओके, ये सब कुछ हो गया, हाँ सब कुछ हो गया। Google base optimization, Google my business, ये लोकल SEO है, ये एक दो दिन का टॉपिक है, ठीक है। ये लोकल SEO है। लोकल SEO means कि अगर आप फिजिकली बैठे हो अपना ऑफिस बना के किसी भी लोकेशन पे, किसी भी सिटी में, तो आपने अपनी उस लोकेशन को कैसे रैंक करना है, टॉप पे लेकर आना है। अगर आपका बुक सेंटर है या फिर आपका कोई मेडिकल स्टोर है, कुछ भी, तो बहुत सारे मेडिकल स्टोर्स होते हैं, ठीक है, बहुत सारे बुक सेंटर्स होते हैं, या कुछ भी, आपने अपनी शॉप को कैसे रैंक करना है कि आपकी जो शॉप है वो रैंकिंग में आ जाए अच्छे से। तो ये गूगल माई बिजनेस है, ये लोकल SEO इसको कहते हैं हम लोग, ठीक है। ये हम लोग एक दो दिन में कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद रेपुटेशन बिल्डिंग, बुक मार्किंग, SEO, ये सारी चीज़ें हम लोग फर्दर स्टडी करते चलेंगे। समझ आई है सबको Off-Page SEO की कि एक्चुअल में होती क्या है ये और किस तरह से काम करती है।
किसी को कोई क्वेश्चन है तो बताएं जल्दी से, बाकी क्लास को कवर करते हैं। ओके, किसी को कोई क्वेश्चन, किसी को कोई प्रॉब्लम?